सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। देवी के कदम आपके घर आए, आप खुशहाली से नहाएं, परेशानियां आपसे आंखें चुराए। नवरात्रि के आपको शुभकामनाएं। किसी भी व्यक्ति की सहनशीलता एक खींचे हुए धागे की तरह होती है। एक सीमा से अधिक खींचे जाने पर उसका टूटना तय है। लक्ष्मी का साथ हो, गणेश जी का निवास हो, माँ दुर्गा का आशीर्वाद हो, आपके जीवन में प्रकाश ही प्रकाश हो। Aaj Ka Panchang नौ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार, आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि सुबह सात बजकर उनचास मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। विशाखा नामक नक्षत्र शाम चार बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत अनुराधा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट से दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा तुला राशि पर सुबह ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत वृश्चिक राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कन्या राशि पर रहेंगे। आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। सिंह राशि नौ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस दिन शनिवार। अभी आपको यात्रा के अवसर मिल सकते हैं। दुनिया को देखने के लिए इसका आनंद लें। आप नई आध्यात्मिक दिशाओं की तरफ आकर्षित होंगे। सुने कि आपके सलाहकार या शिक्षक आपसे क्या कहना चाहते हैं। पिता या पिता जैसा कोई आपके अच्छे भविष्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। आज आपके विचार घर के मामलों की तरफ ही घूमेंगे। सुरक्षित और सुखद महसूस करने के लिए पुरानी यादों और भावनाओं पर एक नज़र डालें। भविष्य के लिए यह ठोस और स्थायी नींव बनाने के बारे में सोचेंगे और दीर्घकालीन योजना बनाएंगे। जीवन में ज़्यादा रिश्ते होना जरूरी नहीं है, पर जो रिश्ते हैं उनमें जीवन होना जरूरी है। आज मेहमान नवाजी में समय व्यतीत होगा तथा घर आए लोगों के साथ किसी महत्वपूर्ण समस्या का विचार विमर्श भी होगा। अगर वाहन खरीदने का विचार बन रहा है तो आज का दिन शुभ है। जितना आप सकारात्मक सोच विचार कर रहे हैं उतना नकारात्मक परिस्थिति नहीं है, न ही काम का बोझ है। केवल आलस और चिंता की वजह से आप अपनी परिस्थितियों को जटिल बना रहे हैं। बढ़ रही इनसिक्योरिटी के कारण अपनी क्षमता से अधिक काम को स्वीकार करने से बचें। मानसिक रूप से समय तकलीफदायक रह सकती है। विवाह से संबंधित चिंता दूर होगी। आपको केवल अपना विश्वास कायम रखने की आवश्यकता है। पेट दर्द बढ़ सकता है। सावधानियां। खर्चों की अधिकता बनी रहेगी, परंतु अपने बजट का भी ध्यान रखना आवश्यक है। युवा वर्ग अपने करियर के प्रति लापरवाही न बरतें, क्योंकि अभी कोई नई उपलब्धि जल्दी हासिल होने वाली है। किसी बात पर ज़्यादा अहम रखना भी ठीक नहीं है। बात करते हैं लव लाइफ की। बात चाहे कुछ नया सीखने को ही हो बात चाहे कुछ नया सीखने की हो या रोमांस की, आप हर चीज़ में माहिर हैं। रोमांस और अंतरंगता भरे इन पलों को आपके अपने दिल में संजो कर आज आप अपने भाई बहन या सलाहकार के साथ किसी बड़ी यात्रा पर जा सकते हैं। बस दुर्घटना से सावधान रहें। घरेलू मामले आज आपकी प्राथमिकता सूची में पहले स्थान पर हैं। अब आप अपनी लव लाइफ के नींव को और भी मजबूत चाहेंगे। कुछ समय निकालकर अपने भविष्य के बारे में सोच विचार करें। याद रखें कि हमारे सुख दुख का एक बड़ा हिस्सा हमारे स्वभाव पर निर्भर करता है, न कि हमारी परिस्थितियों पर। बात करते हैं करियर की। बात करते हैं करियर की। आपका व्यवसाय जीवन आज आपको सातवें आसमान में ले जाएगा, जहां आपकी क्षमताएं पूरे आकर्षण में हैं। आपके अधिकारी भी आपकी काबिलियत को नज़रअंदाज नहीं कर पाएंगे। उच्च शिक्षा प्राप्त करने या कौशल को बढ़ाने के आपकी करियर को नया मार्ग दिला सकता है। अपने कार्यस्थल पर आपने जो पहचान बनाई है, इससे आपका बेहतर भविष्य सुनिश्चित होता है। आपकी विशेषता आपको आपके कार्यस्थल में एक नए विशिष्ट स्थान और प्रतिष्ठा देगी। आप प्रगति, उपलब्धि और वलीलता का अनुभव कर सकते हैं। अवसरों का सही उपयोग करने और अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने यह समय अच्छा है। बात करते हैं सेहत की। मानसिक तनाव की वजह से थकान व ऊर्जा की कमी महसूस होगी। योग और मेडिटेशन पर ध्यान दें। अपनी सेहत का पूरा ख्याल रखें। आज का उपाय, आज आप शनि भगवान जी को नारियल चढ़ाएं, शुभ रहेगा।
जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।